अघोरभ्योथ घोरेभ्यो अघोर घोरेत्रेभ्य सर्वतः सर्वः सर्वेभ्यो नमस्ते रुद्र रूपेभ्य ओम नमः शिवाय। शिव और महादेव, दिव्य यात्रा का अनावरण। नमस्कार मेरे प्यारे दोस्तों, आज हम जानेंगे कि शिव कौन है और उनकी शक्तियां क्या हैं। हिंदू पौराणिक कथाओं के दायरे में दो नाम लंबे खड़े हैं जो देवत्व और ब्रह्मांडीय शक्ति के साथ प्रतिध्वनित होते हैं। आज हम शिव और महादेव की आकर्षक किंवदंतियों का पता लगाने के लिए एक मनोरम यात्रा शुरू करते हैं। शिव का न तो जन्म है और न ही मृत्यु, वे सभी चीजों के निर्माता हैं। शिव महान युग हैं, वे सभी शक्तियों के देवता हैं। महादेव, भगवान शिव, जिन्हें महादेव के नाम से भी जाना जाता है, हिंदू धर्म में एक केंद्रीय व्यक्ति हैं। सर्वोच्च विध्वंसक और परिवर्तक के रूप में प्रतिष्ठित, वे गूढ़ और विस्मयकारी दोनों हैं। शिव शाश्वत चेतना और लौकिक संतुलन के प्रतीक को अक्सर एक सर्प, वर्धमान चांद और एक त्रिशूल से सुशोभित योगी के रूप में चित्रित किया जाता है। शिव और महादेव के आसपास के मिथक और किंवदंतियां गहन शिक्षा।